ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में तिरुमला और tirupati में offline में हमें किस तरह से accommodation मिलता है, साथ ही फ्री लॉकर की फैसिलिटी tirupati और तिरुमला में कहां-कहां मिलती है उसके बारे में जानेंगे। इन offline accommodation को लेने के लिए आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, कौन से आईडी होनी चाहिए और किस समय में आपको offline accommodation मिलने की संभावना ज़्यादा होती है उसके बारे में भी जानेंगे। तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज नवंबर के महीने के तिरुमला accommodation और tirupati के accommodation को रिलीज़ किया गया है। बहुत सारे भक्तों को accommodation मिला है, साथ ही बहुत सारे भक्तों को accommodation नहीं मिला है। जिन भक्तों को accommodation नहीं मिला है उन्हें टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। tirupati की अगर आप बात करते हैं, ये बहुत बड़ी सिटी है जहाँ पर आपको प्राइवेट होटल्स मिल जाते हैं। हर रेंज में आपको प्राइवेट होटल्स के रूम्स मिल जाते हैं। offline में आपको संस्थान के गेस्ट हाउसेस में भी रूम्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर offline में रूम्स मिलने के लिए सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। सबसे पहले आपके पास ओरिजिनल आधार कार्ड होना चाहिए। दूसरा, सिंगल पर्सन को संस्थान के रूम में कहीं भी जगह नहीं मिलती है। यहाँ पर एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने ऑनलाइन में भी बुकिंग कराई है accommodation के लिए और दो लोगों के बदले आप सिर्फ एक ही पर्सन जा रहे हैं और एक पर्सन ड्रॉप हो गया है, तब भी आपको रूम नहीं मिलेगा। किसी भी हालत में आपको सिंगल पर्सन को रूम नहीं मिलता है। किसी भी कारणवश अगर एक पर्सन ड्रॉप हो जाता है और एक पर्सन ही जाता है ऑनलाइन accommodation के प्रिंट आउट को लेकर, तब भी आपको accommodation नहीं मिलता है। तो जाना है तो दो लोगों को ही जाना है, उसमें से फैमिली अलाउड है, दो लेडीज अलाउड है, दो जेंट्स अलाउड है, लेकिन अनमैरिड कपल बैचलर्स को संस्थान के रूम में बिल्कुल भी अलाउ नहीं किया जाता है। तो इस बात की जानकारी रखें। offline में संस्थान के रूम्स जहां-जहां मिलते हैं उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स जो कि tirupati आरटीसी बस स्टैंड के ऑपोजिट में है। दूसरा गोविंद राजू सत्रम जो कि tirupati रेलवे स्टेशन के बैक साइड में है। आप प्लेटफॉर्म नंबर 6 से इन चोल्ड्रीज तक आप पहुंच सकते हैं। आपको बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में यानी 100 रुपये से 1000 रुपये तक आपको रूम्स मिल जाते हैं। बस ये फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे काम करता है। जितनी जल्दी आप इन काउंटर्स तक यानी offline accommodation जो कि सीआरओ ऑफिस वहां पर भी है गोविंद राजू सत्रम के पास में, आप वहां पर जितनी जल्दी पहुंच सकते हैं आपको रूम मिलने की संभावना उतनी बढ़ जाती है। कोई भी चेक इन टाइम नहीं होता है, उस दिन के रश के हिसाब से आपको रूम मिलता है और रूम मिलने के समय ही आपका 24 आवर्स शुरू हो जाता है। एक दिन का यानी 24 आवर्स का रूम मिलता है। अगर रूम अवेलेबल है तो एक्सटेंड करते हैं, अदरवाइज एक्सटेंशन नहीं मिलता है। इसी तरह से विष्णु निवासम जो कि tirupati रेलवे स्टेशन के सामने है, आप रेलवे स्टेशन के अंदर से ही विष्णु निवासम तक पहुंच सकते हैं। यहाँ पर भी आपको offline रूम्स मिलते हैं। तो इन तीन जगह में विष्णु निवासम, गोविंद राजू सत्रम और श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स में जो कि संस्थान के अंडर में है, आपको offline रूम्स मिलते हैं, 24 आवर्स के लिए मिलते हैं।
एक्सटेंशन तभी पॉसिबल होता है जब रूम्स के अवेलेबिलिटी होती है। साथ ही tirupati में फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ भी हैं। श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स में और विष्णु निवासम में आपको फ्री लॉकर फैसिलिटी मिल जाती है, जहाँ पर बड़े-बड़े हॉल्स होते हैं। यहाँ पर भी आधार कार्ड मैंडेटरी है। यहाँ सिंगल पर्सन को भी रहने की जगह मिल जाती है, लॉकर मिलता है, वॉशरूम फैसिलिटीज़ लेडीज़ के लिए अलग, जेंट्स के लिए अलग, काफ़ी सेफ माना जाता है। कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, आप यहाँ पर ठहर सकते हैं, फ्रेशअप हो सकते हैं और उसके बाद भगवान के दर्शन के लिए जा सकते हैं। इन सारे संस्थान के गेस्ट हाउसेस के पास में ही बस स्टैंड है, जहाँ से continuously RTC buses, jeeps, vehicles, private vehicles आपको अवेलेबल हैं, जहां पर आप tirupati से tirumala जा सकते हैं। लगभग एक घंटे का रास्ता है घाट रोड के मार्ग से होते हुए। इसके साथ साथ आपको स्टेशन में क्लोक रूम्स भी मिल जाएंगे, जहां पर आप लगेज को सबमिट करके ऑफलाइन टिकट ले सकते हैं या offline accommodation के लिए लाइन में लगे रह सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं। अगर आपको ऑनलाइन accommodation नहीं भी मिला तो ये ऑप्शन आपके लिए हमेशा खुला रहता है। ध्यान रहे, सितंबर में और अक्टूबर में दो ब्रह्म महोत्सव आ रहे हैं। उन ब्रह्म महोत्सव के टाइम में accommodation मिलना या टिकट मिलना बहुत मुश्किल है। जितनी जल्दी आप इन काउंटर्स तक पहुंच सकते हैं उतनी संभावना आपकी बढ़ती है ऑफलाइन में रूम्स मिलने की या ऑफलाइन में टिकट्स मिलने की। इसी तरह offline tickets भी गोविंदराजू सत्रम में, श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स में और विष्णु निवासम में मिलते हैं। इन तीन काउंटर्स में आप जितनी जल्दी काउंटर्स तक पहुंचते हैं उतना आपको आसानी होता है टिकट्स मिलने का। आप समझते हैं tirumala के accommodation को हमें किस तरह से लेना है। tirumala में ऑफलाइन में accommodation का सिस्टम थोड़ा अलग है। आपको सिर्फ सीआरओ ऑफिस यानी सेंट्रल रजिस्ट्रेशन ऑफिस जो कि tirumala में है, आपको वहाँ पहुँचना है। और यहाँ आप जितनी जल्दी पहुँच सके, यानी सुबह सात बजे से अगर आप जल्दी पहुँचते हैं तब आपको रूम मिलने की संभावना बढ़ जाती है। आपको लाइन में लगना पड़ता है, आधार कार्ड मैंडेटरी है। अगर आप फैमिली के लिए लेना चाहते हैं एक रूम तो आपको सभी को लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है। एक पर्सन अगर आप लाइन में लगते हैं, एक मोबाइल नंबर से आपको एक रूम मिलता है, एक आधार कार्ड से आपको एक रूम मिलता है, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रूम मिलता है। सीआरओ ऑफिस ट्वेंटी फोर आवर्स तक खुला रहता है, लेकिन रूम्स आपको अवेलेबल उस दिन के रश पर रहता है, यानी उस दिन की जितनी रश है उस हिसाब से आपको अवेलेबिलिटी भी रहती है। अगर बहुत ज़्यादा रश है तो सुबह सात बजे ही सारे रूम्स ख़त्म हो जाते हैं, या रश नहीं है तो रात तक रूम्स आपको अवेलेबल होते हैं। तो ये पूरी तरह से आपके लक पर और उस दिन के रश पर डिपेंड करता है। कोशिश यही करें कि सीआरओ ऑफिस में आप जल्दी पहुँचे, वहाँ पर लाइन लगे। यहाँ आप गेस्ट हाउस को सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं, आपको सिर्फ अपने मोबाइल से रजिस्ट्रेशन करने का मौका मिलता है। आपको थोड़ी देर वेट करना पड़ता है उसके बाद आपको मैसेज मिलता है अपने मोबाइल नंबर पर, जहां पर आपको गेस्ट हाउस और रूम नंबर एलोकेट किया जाता है। ये पूरी तरह से रैंडम एलोकेशन पर डिपेंड करता है, यानी आपको वर्चुअल वेटिंग लिस्ट में बैठाया जाता है, जहां पर आपको वेट करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा रश हुआ तो बहुत टाइम भी हो जाता है आपको मैसेज आने के लिए। अगर रश नहीं है तो जल्दी मैसेज आ जाता है मोबाइल नंबर पर। और जिस समय आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज आता है उस समय से आपको 24 आवर्स का टाइम शुरू हो जाता है। आपको रिपोर्टिंग टाइम भी दिया जाता है, जिस टाइम तक आपको रूम में रिपोर्ट करना पड़ता है। अगर आप चाहे तो रूम की एक्सटेंशन भी करा सकते हैं, लेकिन रूम एक्सटेंशन उस दिन अगर रूम अवेलेबल है तो ही आपको मिलता है, अदरवाइज आपको फिर से ऑफलाइन में रूम की रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती है। ध्यान रहे, तिरुमला में कोई भी गेस्ट हाउस को आप सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं, आप सिर्फ बजट को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर भी सिंगल पर्सन अलाउड नहीं है। सिंगल पर्सन्स के लिए फ्री लॉकर फैसिलिटी है, आप उसे अवेल कर सकते हैं। तिरुमला में भी फ्री लॉकर फैसिलिटी है, P S C one, P S C two, P S C three और पी एस सी फोर, जिसे यात्री सदन वन, यात्री सदन टू, माधवम निलयम और पद्मनाभ निलयम भी कहा जाता है। इन चार फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ में आप रेस्ट कर सकते हैं। फैमिलीज भी रह सकती है। अगर आपको कहीं भी रूम नहीं मिल रहा है तो इन फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ में बहुत बड़े हॉल्स रहते हैं जहां पर आप रेस्ट कर सकते हैं। लंच और डिनर, जो कि मिनिमम बेसिक लंच होता है, जैसे कि सांभर राइस और कर्ड राइस, इस तरह के लंच की फैसिलिटी होती है। और तिरुमला में फ्री अन्न प्रसादम केंद्र है, इसीलिए भोजन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बस आप किसी तरह से अगर फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ में अगर आप रहना चाहते हैं तो आप आराम से रह सकते हैं, अगर आपको कोई भी offline accommodation या Online accommodation नहीं मिल रहा है। तो ये था तिरुमला के offline accommodation की प्रोसेस। अगर फिर भी आप Online accommodation ही चाहते हैं तो बीच-बीच में ऑफिशियल वेबसाइट में accommodation के कोटा को देखते रहें, स्लॉट्स को रिफ्रेश करते रहें। अगर आप बीच में येलो कलर के स्लॉट देख रहे हैं, यानी अभी भी रूम्स अवेलेबल हैं, बीच-बीच में रूम्स को कैंसिल कर दिया जाता है क्योंकि 48 आवर्स से पहले अगर रूम कैंसिल होता है तो पूरा रिफंड मिल जाता है, इसीलिए बहुत सारे भक्त रूम्स को कैंसिल करते रहते हैं। तो बीच-बीच में रूम्स की अवेलेबिलिटी को चेक करते रहें। अगर कलर ग्रीन है या येलो है, इसका मतलब रूम अवेलेबल है। तो आप tirupati या tirumala पहुंचने के पहले तक ऑनलाइन में भी रूम्स कंटिन्यूसली ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरह ऑनलाइन में या ऑफलाइन में accommodation की पूरी प्रोसेस है। अगर कहीं भी रूम्स नहीं मिल रहा है तो फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ हमेशा अवेलेबल रहते हैं, उसे ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। या प्राइवेट प्रॉपर्टी सिर्फ tirupati में ही अवेलेबल है, आप वहाँ पर किसी भी होटल में भी रह सकते हैं, प्राइवेट होटल्स में। संस्थान के होटल्स में रहने के लिए आपको दर्शन टिकट का होना आवश्यक नहीं है, इस बात की भी जानकारी रखें। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।